Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Psychodynamic therapy के बारे में बात हो रही थी पहले, साइको एनालिसिस के बारे में, अब साइकोडायनामिक शुरू करेंगे। क्लासिकल साइको एनालिसिस जो फ्रॉइड की टेक्निक हमने पढ़ी है लास्ट वीडियो में, उसमें क्या है, टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, it is very time consuming और कॉस्टली भी है, और कई बार उसमें बहुत साल लग सकते हैं। वो जो अनकॉन्शियस डिज़ायर्स को अनकवर करने की जो प्रैक्टिस होती है, और इसमें क्लाइंट की भी बहुत ज़्यादा एक क्लाइंट को जब इमीडिएटली हेल्प चाहिए होती है तो इस टाइप की थेरेपीज़ काम नहीं आती है यूजुअली। तो क्लाइंट फिर इस तरह की इनसाइट थेरेपीज़ के लिए ज़्यादा देर वेट नहीं कर पाते हैं, उनको थोड़ा सा फास्टर प्रोसेस चाहिए होता है। तो उस केस में जो दूसरी थेरेपीज़ हैं जो हम आगे पढ़ेंगे, वो जिनको हम इनसाइट थेरेपी भी बोलते हैं और एक्शन थेरेपी भी बोलते हैं, दोनों ही टाइप की थेरेपीज़ हैं जो थोड़ी सी फास्ट हैं, मतलब साइको एनालिसिस से थोड़ी ज़्यादा फास्ट है। और उसमें क्या है, रोल प्लेइंग जैसी टेक्निक यूज़ की जाती है ताकि ये ट्रांसफेरेंस वाली प्रॉब्लम ही ना हो। ये ट्रांसफेरेंस जो होती है इसकी जगह पे पहले ही आप उसको रोल प्लेइंग करवाओ, जिसमें वो उस तरह का रोल प्ले करके अपने हिडन फीलिंग्स को, अपने डिज़ायर्स को एक्सप्रेस कर सके। साइकोडायनामिक में ही इंटरपर्सनल थेरेपी भी एक होती है जिसमें ज़्यादा फोकस होता है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के ऊपर। तो आ, किसी क्लाइंट का अपने घर में या अपने आ, किसी भी पर्सन के साथ कोई रिलेशन है, उसमें प्रॉब्लम है, तो वो इंटरपर्सनल थेरेपी में उसको हेल्प मिलती है। और इसमें पंद्रह से बीस सेशंस होते हैं, और इस सेशन का जो मेन एम होता है वो ये होता है कि वो डिस्प्यूट और इंटरपर्सनल इश्यूज जो है उसको सॉल्व कर सकें। साइकोडायनामिक थेरेपी की इवैल्यूएशन ये है कि एक तो ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, एक्सपेंसिव हो जाती है इसीलिए क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा लेती है। इसमें क्वेश्चनेबल अप्रोच है। क्वेश्चनेबल अप्रोच का मतलब कि ये ह्यूमन नेचर को जिस तरीके से अप्रोच करती है उसका कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है, इसमें इमीडिएट रिलीफ नहीं मिलता है लोगों को, और चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। सो इंस्टेड ऑफ प्रेजेंट जो है पास्ट को ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिलती है। कई बार ऐसा होता है कि पास्ट की चीज़ें याद नहीं होती हैं, कुछ uh, ज़रूरी नहीं है कि हर किसी का चाइल्डहुड बहुत ज़्यादा ख़राब हो, तो इस केस में फिर ये साइकोडायनामिक थेरेपी काम नहीं आती। और इसके जो यूज़ का, जो इसकी जो इफेक्टिवनेस है कि इसका जो यूज़ होके मतलब लोगों को हेल्प मिली हो, उसका प्रूफ बहुत कम है। बहुत कम लोग ऐसे हैं जो बोलते हैं कि उनको एक्चुअली साइको एनालिसिस के थ्रू कोई हेल्प मिली है। तो जो मॉडर्न साइकोडायनामिक थेरेपीज़ हैं वो थोड़ी ज़्यादा इफेक्टिव है, उनमें टाइम कम लगता है, जैसे इंटरपर्सनल की बात करी अभी हमने, और वो थोड़ा सा जल्दी क्योर कर देते हैं। क्योर मतलब प्रॉपर क्योर तो नहीं, बट हाँ ट्रीटमेंट करने में ज़्यादा हेल्प हो जाती है।
देन, uh, उसके बाद हम, हम पढ़ेंगे कॉग्निटिव थेरेपी। कॉग्निटिव थेरेपी किस बेस पे है? कॉग्निशन के बेस पे है। तो जितने भी हमारे कॉग्निशन प्रोसेसेस होते हैं, कॉग्निशन मतलब थिंकिंग वगैरह, तो कॉग्निटिव थेरेपी ये बोलती है कि हमारे जो कॉग्निशन प्रोसेसेस हैं वो बहुत इरेशनल है, हमारे थॉट्स बहुत गलत हैं, नेगेटिव थॉट्स होते हैं, इसीलिए हमें प्रॉब्लम होती है। इरेशनल बिलीफ होते हैं, नेगेटिव थॉट्स होते हैं, इसीलिए हमारे को, अ, डिसऑर्डर्स जैसी प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है जब हम गलत तरीके से, अ, हमारा कॉग्निशन प्रोसेस गलत तरीके से काम करना शुरू कर देता है। कॉग्निटिव पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग हमारे थिंकिंग पैटर्न्स बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं हमारे डिसऑर्डर्स के लिए। तो यहाँ पे रोजनहैन एंड सेलिगमैन ने इनको दो चीज़ों में डिवाइड कर दिया गया। एक short term conscious cognitive process है, एक long term and unconscious cognitive process है। तो देखते हैं ये क्या है। शॉर्ट टर्म कॉग्निटिव प्रोसेस मतलब there are three primary short term cognitive processes which if inaccurate lead to mental disorders. तो ये तीन जो है, एक्सपेक्टेशंस, अप्रेजल और एट्रीब्यूशन, ये शॉर्ट टर्म कॉग्निटिव प्रोसेस है। अगर ये इनएक्यूरेट हो जाते हैं, गलत हो जाते हैं, तो हमें मेंटल डिसऑर्डर जैसी प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। एक्सपेक्टेशंस क्या होती है? किसी से एक्सपेक्ट करना। तो अगर हम किसी से कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वो डिजायरेबल आउटकम नहीं आ रहा है तो उस केस में हमें, अ, प्रॉब्लम होती है। Bandura, we can say, uh, in fact, say that there are two kinds of expectations. Person can have outcome expectations and efficacy expectations. तो बंडूरा ने दो टाइप की एक्सपेक्टेशंस बताई है, एक तो आउटकम एक्सपेक्टेशंस और एफिकेसी एक्सपेक्टेशंस है। Negative outcome and efficacy expectations have linked to phobias, anxiety. तो आउटकम एक्सपेक्टेशंस क्या होती है? जब आपको किसी चीज़ का रिजल्ट उस टाइप से नहीं मिलता है जैसा होना चाहिए। और एफिकेसी एक्सपेक्टेशंस होती है कि आप जितना बिलीव करते हो कि आप जितना बेटर परफॉर्म कर लोगे वो नहीं कर पाते हो। तो अगर नेगेटिव आउटकम आता है या एफिकेसी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो पाती है तो उस केस में फोबिया, एंग्जाइटी, इस टाइप की प्रॉब्लम्स होनी शुरू हो जाती हैं। लोगों के अंदर डर बैठ जाता है कि वो नहीं कर पाएँगे, एंग्जाइटी हो जाती है, घबराना शुरू कर देते हैं, एंग्शियस हो जाते हैं। तो ये इनकरेक्ट कॉग्निशंस जो हो जाती हैं इसकी वजह से, अ, प्रॉब्लम्स होती हैं। फिर आता है अप्रेजल। अप्रेजल मतलब अपने आप को इवेलुएट करना या किसी को इवेलुएट करना। Appraisals are evaluation about various events and behaviour of self. यहाँ पे अपने आप की बात कर रहे हैं क्योंकि डिसऑर्डर्स की बात हो रही है। सो ये जो सेल्फ इवैल्यूएशन होती है, जो हम अपने आप को इवैल्यूएट करते हैं हर बार, समटाइम्स अकर ऑटोमेटिकली। तो बेक क्या बोलते हैं? Beck has outlined many assumptions that predispose a person to negative appraisal. तो कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें हम अपने आप को नेगेटिवली अप्रेज करते हैं। अप्रेजल का मतलब होता है किसी के बारे में इवैल्यूएशन लिखना। मतलब कोई मेरे को बोल रहा है कि मैं बहुत, इफ, बहुत अच्छी हूँ तो वो मेरा अप्रेजल पॉजिटिवली कर रहा है। बोल रहा है कोई बहुत खराब हूँ तो वो बोल नेगेटिवली अप्रेज कर रहा है।
So, uh, to be happy I have to be successful. अगर किसी की थिंकिंग इस टाइप की है कि मुझे सक्सेसफुल होना बहुत ज़रूरी है हैप्पी रहने के लिए, और वो उस टाइम पे किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर किसी चीज़ में सक्सेसफुल नहीं हो पाता है तो वो उसको प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं उस वजह से। To be happy I must be accepted by others at all the time. अगर मुझे खुश रहना है तो हमेशा ही मेरे को सब लोग एक्सेप्ट करें, सब लोग मुझे एक्सेप्ट करें हर बारी, और वो ना करें तो फिर मुझे प्रॉब्लम होगी। My value as a person depends on how others evaluate me. बाकी लोग मुझे कैसे इवेल्युएट करते हैं उस पर डिपेंड करता है कि मैं किस तरह की पर्सन हूँ, और अगर वो मुझे नेगेटिव इवेल्युएट करेंगे दैट मीन्स मैं बहुत नेगेटिव हूँ। अगर इस तरह की कॉग्निशंस हमारे अंदर आ जाती हैं, इस टाइप की थिंकिंग आ जाती है, तो बेक के अकॉर्डिंग हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। इसकी वजह से हमारे अंदर एक्सट्रीम सैडनेस और होपलेसनेस आ जाती है। तो ये था अप्रेजल। देन एट्रीब्यूशन। एट्रीब्यूशन मतलब, uh, attributions are concept about why things happen to us. हम कोई भी चीज़ के पीछे जब रीज़न जोड़ देते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, और वो हम गलत अगर रीज़न जोड़ दें तो वो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। जैसे अगर कोई फेल हो जाए एग्जाम में तो whom does she blame for the failure? If she blames the teacher it is an external attribution, if she blames herself it is internal attribution. तो अगर कोई बच्चा एग्जाम में फेल हो जाता है, अगर वो उसका रीज़न टीचर को देता है या उसका रीज़न पेपर को बोलता है कि पेपर बहुत ही आउट ऑफ सिलेबस था, तो वो एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन कर रहा है, मतलब किसी बाहर की चीज़ को रीज़न बता रहा है। अगर वो अपने आप को ब्लेम करता है कि मैंने नहीं पढ़ा तो वो इंटरनल एट्रीब्यूशन है। तो कई बार इंटरनल एट्रीब्यूशन इतना ज़्यादा हो जाता है कि, अ, हम अपने सेल्फ को इतना नेगेटिवली इवेलुएट कर देते हैं कि हमारे अंदर डिसऑर्डर्स होने शुरू हो जाते हैं। तो डिफरेंट डायमेंशंस हैं एट्रीब्यूशन की, एक्सटर्नल, इंटरनल, एक तो जो हमने ऊपर देखी, दूसरी आएगी स्टेबल और अनस्टेबल एट्रीब्यूशन। स्टेबल मीन्स जो थोड़ी देर तक मेंटेन्ड रहती है। जैसे if a student thinks that she will never be able to get good marks, she is making a stable attribution. कि हम अगर परमानेंटली ऐसा सोच लें कि हमारे कभी मार्क्स अच्छे नहीं आएँगे तो वो एक स्टेबल एट्रीब्यूशन हम कर रहे हैं जो हमेशा ही रहेगा। But if she believes that not studying well for this exam led to failure, और अगर वो खाली एक एग्जाम में कम नंबर आने के लिए बोले कि मैंने इस बार नहीं पढ़ा था इसलिए कम आए हैं, तो वो अनस्टेबल हो गया। फिर आता है global and specific. Global attribution क्या होता है, जो सबके ऊपर, अ, जो ग्लोबली अप्लाई होता है, जैसे डिस्प्लेड अक्रॉस सिचुएशन, मतलब हर सिचुएशन में आप उसी को एट्रीब्यूट करते हो। तो एक, अ, if a student think that she is a loser and she won't be able to do anything in life because she failed a psychology exam, तो मतलब कोई स्टूडेंट है अगर वो अपने एक एग्जाम में फेल हो गई और उसी को वो ग्लोबली एट्रीब्यूट कर रही है हर सिचुएशन में कि मैं अब, अ, बिल्कुल भी अपनी लाइफ में जो है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाऊँगी क्योंकि मैं एग्जाम में फेल हो गई, वो भी Psychology के, तो वो ग्लोबली एट्रीब्यूट कर रही है, मतलब उस चीज़ को वो सबके ऊपर ही कर रही है। एंड स्पेसिफिक का मतलब होता है किसी एक ही चीज़ के ऊपर एट्रीब्यूट करना। तो कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट क्या कहते हैं कि दे, ये जो जितने भी हमारे टाइप ऑफ एट्रीब्यूशन है, अगर ये हम एक्यूरेटली ना करें तो उससे हमें मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं।
Cognitive psychologists state that the attribution style determine whether anyone is prone to certain disorders like depression. तो लोगों की ये एट्रीब्यूशन स्टाइल से पता चल जाता है कि उनको डिसऑर्डर्स होने के चांसेस ज़्यादा है या कम है, उनकी बातों से पता चल जाता है। वो जिस तरीके की अप्रेजल करते हैं अपने बारे में, वो जिस तरह की चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं दूसरों से, या वो जिस तरीके की रीजनिंग देते हैं अपने फेलियर को, उसको सुन के आइडिया लग जाता है कि किसको ज़्यादा डिसऑर्डर्स होने के चांसेस हैं और किसको कम। The clinically deprived make internal, stable and global attribution. जो डिप्राइव्ड होते हैं ना, क्लिनिकली डिप्राइव मतलब जो लोग बहुत अपने आप को कम समझते हैं, वो एक तो इंटरनल ज़्यादा लेते हैं, इंटरनल एट्रीब्यूशन मतलब कि मेरे ही वजह से ही हुआ है, मैं ही ऐसा हूँ, और वो ग्लोबल करेंगे, ग्लोबल मतलब एक बार ख़राब हो गया तो हर बार ही ख़राब होगा, और स्टेबल करेंगे मतलब हर बार ही ख़राब होना मीन्स वो स्टेबल एट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो जो ऐसे लोग होते हैं जो अपने आप को कम समझते हैं तो वो इंटरनल करेंगे, ग्लोबल और स्टेबल एट्रीब्यूशन करेंगे। तो जैसे if, if there is extreme cold they blame themselves for it, तो बहुत ज़्यादा ठंड होगी तो उसको भी वो अपने आप को ही ब्लेम करेंगे उसके लिए भी। तो यहाँ पे इन्होंने बहुत ही एक फनी तरीके से समझाया हुआ है कि वो Barack Obama dies they blame themselves for the bad news, कि अगर कोई बैड NEWS भी आ जाएगी टीवी में इस टाइप की तो भी वो अपने आप को ही ब्लेम करेंगे। तो इस टाइप से पता चल जाता है कि किन लोगों को मेंटल डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। ये तो शॉर्ट टर्म कॉग्निटिव प्रोसेस। अब आते हैं लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म मतलब जो अनकॉन्शियस होते हैं, जो हमें पता भी नहीं चलते कि हमारे कॉग्निशंस ऐसे हैं जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम हो रही है, और वो काफ़ी लंबे समय तक चलते हैं। So people have some core beliefs based on hypothetical construct. Hypothetical मतलब जो रियल में नहीं है, जो मतलब ऐसी इमेजिनरी होते हैं, उसके बेस पे बिलीफ होते हैं। So Ellis argues that psychological disorder result when these core beliefs are irrational. तो क्या होता है जब ये हमारे कोर बिलीफ्स इरेशनल हो जाते हैं और ये अनकॉन्शियस हो, मतलब हमें कॉन्शियसली नहीं पता होता, हम ऐसा मानते होते हैं लेकिन हमें नहीं पता होता है कि हम इस तरीके से सोचते हैं, और वो बहुत लंबे टाइम तक हम उस चीज़ को करते हुए आ रहे होते हैं और हमें खुद ही आइडिया नहीं होता, तो इसकी वजह से हमें प्रॉब्लम्स होती हैं। So they are unconscious process that affect our short term expectation. तो उसी वजह से हमारी ये जो तीन चीज़ें जो शॉर्ट टर्म में हमने देखी थी उसके ऊपर भी बुरा असर पड़ता है। How do core beliefs lead to maladaptive behaviour? Ellis forwards the ABC model to explain this. तो इसको एक्सप्लेन करने के लिए एलिस ने एबीसी मॉडल बताया है, जिसमें he states that A is an activating event which is unpleasant and bothersome. There are consequences in the form of negative emotions. Most people believe that emotional consequences are direct result of the event A. तो ए इसमें क्या है? ए जो है वो एक इवेंट है, एक्टिवेटिंग इवेंट है जो कि बहुत अनप्लेजेंट है। अनप्लेजेंट मतलब कोई चीज, समझ लो आपके साथ कुछ खराब हो गया, कुछ गलत हो गया, कहीं फेल हो गया या किसी ने कुछ बोल दिया, कोई भी ऐसा इवेंट है जो आपके अंदर नेगेटिव, अ, इमोशंस को एक्टिवेट करता है। सी क्या है? सी उसका कॉन्सिक्वेंस है। नेगेटिव इमोशंस की वजह से आपके अंदर किस तरह की चीज़ें, क्या चेंजेस आ रहे हैं। However, there is an immediate step called B which represent the belief one holds about the event. तो अब ए से सी पे डायरेक्टली तो जाएगा नहीं, पहले बी पे जाएगा। तो बी क्या है? बी बिलीफ है। अगर आपका बिलीफ इररेशनल होगा तो आपका जो कॉन्सिक्वेंस होगा वो भी इररेशनल होगा। अगर आपका बिलीफ पॉजिटिव होगा तो कॉन्सिक्वेंस भी पॉजिटिव होगा। So, uh, uh, the belief one holds about the event, irrational beliefs in the second step actually lead to emotional consequences. For example, if a person is phobic dog, phob-, phobic to dog, she thinks that she, she becomes anxious when she confronts a dog. There are irrational belief. तो एग्जाम्पल इन्होंने ये समझाया है कि अगर किसी को डॉग से डर लगता है तो उसको, अ, वो एंशियस हो जाएगी, लेकिन पहले उसका बिलीफ उसको बताएगा कि उसको डरना चाहिए या नहीं। तो अगर उसके अंदर ये बिलीफ पक्का है कि उसे डॉग से डर लगता है तो वो ऑब्वियसली वो हो जाएगी, एंशियस हो जाएगी। तो पहले ए आता है वो इवेंट जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है, फिर बी आता है बिलीफ, फिर सी यानी कि उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होता है, तो प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाती हैं फिर। तो ये थी कॉग्निटिव थेरेपी जो कॉग्निशन के ऊपर डिपेंड करती है। फिर आ जाता है रैशनल इमोटिव थेरेपी। ये वाला भी एलिस ने ही फॉरवर्ड किया था कॉन्सेप्ट रैशनल इमोटिव थेरेपी वाला, और इसमें भी मैल अडेप्टिव बिहेवियर को ही चेंज करना होता है, जिसमें हम इनकरेक्ट कॉग्निशंस को टारगेट करते हैं, मतलब जो भी गलत चीज़ हम सोच रहे हैं उसको टारगेट करते हैं। So while he explains using ABC model, he proposes that disorders can be treated ABCD. अब यहाँ पे इन्होंने ABCD मॉडल बोला है और D का मतलब है process of disputing and changing B. तो D का मतलब है हम कैसे B को चेंज कर सकें, B यानी कि हमारे बिलीफ्स को कैसे चेंज कर सकें। So D means disputing, dispute करना मतलब किसी चीज़ के अगेंस्ट बोलना। तो ये ABCD मॉडल के थ्रू हम लोगों को ट्रीट कर सकते हैं रैशनल इमोटिव थेरेपी में, एलिस ऐसा बोल रहे हैं। तो ये इन्होंने यहाँ पे एक डायग्राम भी दिया हुआ है ABCD मॉडल का। जैसे ए क्या हो गया, वो एक्टिवेटिंग इवेंट हो गया जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होनी शुरू हुई। फिर बीच में आया आपका बिलीफ कि आप उसको नेगेटिवली लेते हो कि पॉजिटिवली लेते हो। तो अगर तो आप नेगेटिवली लेते हो तो वो इमोशनल कॉन्सिक्वेंसेज होंगे जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होना शुरू होगी, और ये बी की वजह से हुआ है क्योंकि आपके बिलीफ ऐसे थे। फिर उसके बाद डिस्प्यूटिंग करेंगे। डिस्प्यूटिंग मतलब आपके इस प्रोसेस को टारगेट करेंगे कि आपने ऐसा क्यों सोचा, आपने ऐसा क्यों बिलीव किया कि आप, आपको नेगेटिव होना चाहिए था। तो इसको टारगेट करेंगे, इसको चेंज करेंगे। अगर ये चेंज हो गया तो ऑटोमेटिकली सी भी चेंज हो जाएगा।
So in rational emotive therapy R E T, the therapist acts as a cross examiner of irrational belief. तो वो आपका एग्जामिनर की तरह, जैसे एग्जामिनर पेपर चेक करते हैं ना सही लिखा कि गलत, ऐसे वो आपके बिलीफ को चेक करते हैं कि आपका बिलीफ क्या है, आप सही बिलीव करते हो कि गलत। Therapist is an active part of the therapy, aggressively confront. इस थेरेपी में ना कन्फ्रंटेशन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। थेरेपिस्ट कन्फ्रंट करता है क्लाइंट को और उसको चैलेंज करता है कि जो तुम सोच रहे हो उसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है। डायरेक्ट बात करता है, बहुत डायरेक्टिव, मतलब डायरेक्टली इन्वॉल्व होता है। साइको एनालिसिस की तरह नहीं है कि पीछे बैठ जाते हैं और सामने नहीं आते हैं, इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं। Ultimately it is construct cognitive restructuring. Cognitive restructuring मतलब आपके जो थॉट्स हैं उसको दोबारा से रीस्ट्रक्चर कर रहे हैं, तोड़ के दोबारा सही कर रहे हैं। तो therapist introduces the client to commonly held irrational belief and then trains up by aggressive confrontation. Aggressive confrontation मतलब कि उसको बोलता है एग्रेसिवली कि आप इतना गलत सोचते हो, क्या आपको लगता है कि ये सही है सोचना, क्या इसके पीछे कोई प्रूफ है या कोई लॉजिक है जो आप सोच रहे हो, मतलब डायरेक्टली बैठ के आपके साथ आर्ग्यूमेंट भी कर सकते हैं। तो ये रैशनल इमोटिव थेरेपी है। फिर आ जाती है बेक की कॉग्निटिव थेरेपी जो इसी से रिलेटेड है। So although all forms of cognitive therapy concentrate on cognitive restructuring, not all treatments are direct and confrontational as. अब सारी ट्रीटमेंट इतनी ज़्यादा डायरेक्ट नहीं होती जितनी हमने अभी रैशनल इमोटिव ने देखा। एरन बेक की जो कॉग्निटिव थेरेपी, थेरेपी है ये थोड़ी सी सजेस्टिव है। सजेस्टिव मतलब ये सजेस्ट करता है इसमें थेरेपिस्ट क्लाइंट को कि क्या चीज़ करनी चाहिए, पर डायरेक्टली उससे आर्ग्यू नहीं करेगा, उसको कन्फ्रंट नहीं करेगा। तो क्लाइंट खुद ही डिस्कवर करेगा कि उसके अंदर क्या फॉल्ट है, क्लाइंट को खुद डिस्कवर करने का टाइम देते हैं। While the task of identification of irrational belief is with the client, तो क्लाइंट यहाँ पे ज़्यादा एक्टिव है। Clients are made to act as a psychological detective. तो क्लाइंट एक डिटेक्टिव की तरह ढूंढेगा कि उसने कहाँ गलत सोचा, उसका कौन सा इरेशनल बिलीफ रॉन्ग था। Clients are asked to note their automatic thoughts and emotions in a notebook, then write a rational response. So what are automatic thoughts? जो आपके माइंड में ऑटोमेटिकली आ रहे हैं। सपोज आप फेल हो गए, आपके माइंड में ऑटोमेटिकली क्या आएगा कि पेपर बहुत खराब था या टीचर बहुत खराब थी, that is automatic thought. And then what is rational response? Client therapist उसको रैशनल रिस्पॉन्स में चेंज करने के लिए बोलेंगे। अब आप इसको थोड़ा रैशनली लिखो कि रैशनली लॉजिकली क्या हो सकता है कि maybe you have not studied well. So इस तरीके से क्लाइंट को ही एनकरेज किया जाता है और क्लाइंट खुद ही डिस्कवर करता है कि वो किस तरीके से कॉन्ट्राडिक्ट करता है खुद ही अपनी बात से। So client discover the contradiction that she can, uh, she can be said to have successfully gone through the therapy. Beck believed that successful client of this therapy passes through four stages. अब कोई अगर सक्सेसफुली कर लेगा ये थेरेपी तो वो चार स्टेजेस से निकलेगा इसमें से। पहली स्टेज है become aware of the thoughts. पहले तो अपने थॉट्स के बारे में आपको पता हो और आप ऑनेस्टली बता दो थेरेपिस्ट को, आप ये ना बोलो कि आप सोशली डिजायरेबल आंसर ना दो। दूसरी चीज़ है उसमें नेगेटिविटी क्या है उस चीज़ को आप पहचानो कि आप कहाँ नेगेटिव सोच रहे हो।
थर्ड आता है कि उसको सब्सटीट्यूट करो पॉजिटिव थॉट से, और पॉजिटिव थॉट से सब्सटीट्यूट कर लोगे तो रिकवरी ऑटोमेटिकली हो ही जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि और हम किस तरीके से सोच सकते थे इसको। And then you take a feedback from the therapist के whether you are correct और नॉट। तो एक एग्जामिनर की तरह थेरेपिस्ट आपको बताएगा कि आपका आंसर ठीक है या गलत है। तो इस तरीके से होता है। अब इसकी इवैल्यूएशन में डिस्कस करा हुआ है कि इसके पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं। सो आर ई टी बहुत यूजफुल मानी जाती है क्योंकि ये थोड़ी सी फास्ट है और ये इफेक्टिव भी है एंग्जाइटी के लिए, या जैसे टेस्ट एंग्जाइटी क्या होती है, किसी को एग्जाम देने से पहले बहुत एंग्जाइटी होती है ना, वो वाली। एंड स्पीच एंग्जाइटी, कहीं स्पीच देने से पहले, उस टाइप से। Researchers have also found that R E T is quite effective for depressive disorder, क्योंकि उनके थॉट्स बहुत नेगेटिव होते हैं जिनको डिप्रेशन होता है, तो उसके लिए भी आर ई टी बहुत हेल्दी मानी गई है। और हेल्दी लोगों को, नॉर्मल लोगों को भी ये स्ट्रेस को प्रिवेंट करने में हेल्प करती है। बेक की थेरेपी जो है वो आ, बहुत सारे डिसऑर्डर्स के लिए है। बेक वाली थेरेपी जो कॉग्निटिव थेरेपी है उसमें ड्रग ट्रीटमेंट के लिए बहुत अच्छा आ, मतलब इफेक्टिवनेस नज़र आती है। It has superior long term benefit, relapse chances in the case of relapse chances मतलब दोबारा से वो चीज़ शुरू होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। Beck therapy has shown promising result in the treatment of certain personality disorders. तो ये थी कॉग्निटिव। अब नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे client centre therapy. Thanks for watching.